हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल में। आज की इस वीडियो में अभी एक रिसेंट वाक्य आपसे मैं Share करने वाला हूं कोर्ट का, जिससे आप में से बहुत सारे लोगों को पता चलेगा कि कोर्ट में किस तरह से काम चलते हैं। मामला हमारे खुद के शहर का है। एडवोकेट साहब लड़के की तरफ से मैं ही हूं और किस प्रकार से इस मामले में चीजें घटित हुई अचानक से, वो मैं आपके सामने रखने वाला हूं। दोस्तों, लड़का इसमें इंडिया में नहीं रहता है, बाहर दूसरी कंट्री में रहता है। लड़के के जो माँ बाप हैं वो हमारे शहर के हैं। लड़की वालों ने एक मुकदमा दायर किया, डीवी एक्ट का केस था, उसमें एक पर्टिकुलर तारीख पड़ती है। उस पर्टिकुलर तारीख पे देखो, आपके सामने भी कई बार क्वेश्चन होते हैं ना, सर हमें पहली डेट पे जाना चाहिए, नहीं जाना चाहिए, और अधिकतर ये होता है कि पहली डेट पे कुछ नहीं होता, in the interest of justice आपको दूसरी डेट लग जाती है। और बहुत वर्स्ट हो गया तो क्या होता है, ज्यादा ज्यादा एक्सपार्टी का ऑर्डर हो जाता है, नेक्स्ट डेट पे आके आप उसे सेटिस्फाइड भी करा सकते हैं, इतना ही होता है। लेकिन इस मामले में इससे बढ़कर कुछ हुआ, तो इस बात को आप समझिए। अब जब उनकी पहली डेट थी, पहली डेट पर हमने ये कहा कि उन्होंने कहा भाई हम आ नहीं सकते, हमने कहा मत आइए, कोई दिक्कत नहीं है, पहली डेट है, हम देख लेंगे जो भी होता है। एक तरह से अब लड़का तो था नहीं, तो वकालतनामा तो फाइल हो नहीं सकता था। वैसे हम लोग कोर्ट में अपेयर हुए, कोर्ट में कुछ नहीं हुआ, कोर्ट ने यही बोला कि ठीक है भैया, नेक्स्ट डेट पे इसकी एक्सपार्टी प्रोसीडिंग की जाएगी। यहां तक तो मामला ठीक है, क्योंकि अगली डेट पे आप एक एप्लीकेशन लगा सकते हैं। उसके बाद हम भी कोर्ट से चले गए और अपोजिंग पार्टी भी कोर्ट से चली गई। लेकिन आफ्टर सम टाइम इवनिंग के टाइम पे वो लोग कोर्ट में दोबारा आ गए और दोबारा आकर के कुछ कागज सबमिट किए और जाने कैसे अगले ही दिन की डेट लगवा ली। अब इतनी जल्दी जो है डेट वो ऑनलाइन भी अपडेट नहीं होती, आपको पता है, तो हमें पता भी नहीं चल पाया कि अगले ही दिन की डेट लगी है, और ये प्रैक्टिकली पॉसिबल होता भी नहीं है। और अगले ही दिन में वहां पर अपने एविडेंस सबमिट करके फाइल को सीधा आर्ग्यूमेंट पर डलवा दिया। <laughs> यानी आप सोचिए कितनी तेजी, कितनी चालाकी इस मामले में दिखाई गई। अब वो तो ठीक है कि चलो हम बहुत अच्छे तरीके से वॉच रखे हुए थे, हमको ये बात पता चल गई, वरना हम तो यही सोचते कि भैया आने वाले समय पे जब डेट आएगी महीने डेढ़ महीने के बाद तब तक देखेंगे, तब तक केस का जजमेंट ही फाइनल हो जाता। तो एटलीस्ट चलो हमें पता चल गया, अब अगली डेट पे हम वहां पे अपीयर होकर के जो भी होगा आर्ग्यूमेंट करेंगे, जैसे भी रहेगा, लेकिन पता चल गया। लेकिन चांसेज इसमें यह थे कि पता ना चलता, क्योंकि उस डेट पे आप अपीयर हुआ, आपने अपने सामने देख लिया, कुछ हुआ नहीं है, ठीक है, अगली डेट लगेगी तो मिनिमम एक महीने के बाद लगेगी, अगले महीने हम अपीयर हो जाएंगे, इतना ही था। लेकिन आपको क्या पता कि इस बीच में ये सब प्रोसीजर हो गई। और ऑनलाइन भी हमारे यहाँ पे जो डेट्स होती हैं वो दो दिन बाद, कभी तीन दिन के बाद अपडेट होती है। तो इस तरह की चीजें आपके साथ भी हो सकती हैं। सामने वाली पार्टी इस प्रकार की चालाकी करके आपका मनोबल गिराने की कोशिश कर सकती है, आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकती है, आपकी जानकारी के बिना एक पक्षीय आदेश लेने की कोशिश कर सकती है। अब कायदे से तो देखो Exparte Order होता है, उसके बाद एक्सपार्टी एविडेंस जाते हैं, उसके बाद एक्सपार्टी आर्ग्यूमेंट होता है, उसके बाद जजमेंट होता है। लेकिन इस केस में सेम डेट पे, पहली ही डेट पे एक्सपार्टी प्रोसीडिंग का ऑर्डर कराया गया, उसके बाद चलो प्रोसीडिंग का ऑर्डर हो गया, बाद में अपीयर होकर के उसमें कागज दाखिल किए गए, एक्सपार्टी एविडेंस के कागज, और उसके बाद अगले ही दिन की डेट लगा के उसको आर्ग्यूमेंट पे ला दिया गया। तो इस प्रकार की चीजें भी हो सकती हैं, सब कुछ चलता है भैया यहाँ पे, इसलिए आपको बहुत अवेयर रहने की जरूरत होती है। अगर फाइल को निरंतर हम लोग वॉच ना कर रहे होते, कॉन्टेक्ट में ना होते, तो ये चीज डेफिनेटली हमको पता नहीं चलने वाली थी और नुकसान होने वाला था। अभी क्या है कि देखो कोई ऑर्डर हो जाता है, फिर यह है कि कैरियर आपके ऊपर चढ़ जाता है, फिर आपको अपील में जाना है, रिवीजन में जाना है, दिक्कतें तो होती हैं। तो कोशिश ये रहनी चाहिए कि भाई अगर आपके खिलाफ कोई एक्सपार्टी प्रोसीडिंग का ऑर्डर है भी तो पहले ही सेटिस्फाइड हो जाए। उसके लिए आपकी जानकारी होनी जरूरी है, तभी आप एप्लीकेशन लगा पाओगे, तभी आप आर्ग्यू कर पाओगे। बाकी तो चलो कोर्ट के ऊपर है, लेकिन एटलीस्ट आपके पास मौका तो होगा। तो इसलिए आपको अवेयर रहना है, स्पेशली अगर आपके केसेस दूसरी सिटीज में चल रहे हैं। अब आप कैसे अवेयर रहते हो, कैसे उनकी उन फाइलों और कैसे आप उन फाइलों को वॉच करते हो वो आपको देखना है, लेकिन आपको अनभिज्ञ बने नहीं रहना है, ब्लाइंड ट्रस्ट किसी पे भी नहीं करना है। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.